केंद्रिय राज्य मंत्री राउंद्र जी सिंग ने आज रेल्वे की करीब 14 करोड की जोजनाओं का शुभारब और स्यला न्याव किया राउंद्र जी सिंग ने गुरुग्राम रेल्वे स्टेशन पर बने फोटोवर ब्रिज के साथ साथ प्लेटफॉण नंबर एक पर लगे एकसिलेटर का शुभारब किया रेल्वे स्टेशन आने जाने वालों लोगों को अब इसका लाब मिल सकेगा केंद्रिय राजमंत्री राउंद्र जी सिंग ने बताया कि स्थाने निवासियों की और से पिछले कई वर्सों से रेल्वे स्टेशन के आर पार्क फुट ओवर ब्रिज की मांग उठाई जा रही थी जिसको लेकर लगातार प्रयास किये जा रहे थे ये फुट ओवर ब्रिज राजिंद्रा पार्क के आसपास की विभिन कॉलोनियों को जोडने की सुवधाएं प्रदान करेगा फुट ओवर ब्रिज से रेल्वे स्टेशन पर चड़ने और उतरने के लिए एकसलेटर की सुवधाएं भी मुईया कराए गई हैं इस सुवधा से रेल्वे स्टेशन से ब्रिज पर चड़ने और उतरने वाले यातियों के साथ साथ गुजर्ग और बिमार यातियों को उसका लाप मिल सकेगा यहां पर मैं करने के लिए आया हूँ यह सुवधा अलड़ी मिली हुई है साथ साथ आज नीव रखी गई है जटॉली के अंदर जो क्रॉसिंग थी उसके उपर बहुत हाथ से होते थे कई लोग मर भी गए उसके अंदर तो वहां पर अंदर पास बनाने के लिए योजना है उसकी शुरुआत आज से हुई है तो रेलवे की तरफ से जो काम पिछले दुनों के अंदर किये गए हैं उसका जिक्रा किया है और सरहना करी है मेवाद मेवाद पास्यों के लिए जो कई सालों से एक रेल की पठीडी चाह रहे थे जिसका जिक्रा पिछले से पिछले से जोडेंगे उसका हेड इस बजेट के अंदर खुल गया है तो हमारे को उमीद है कि आने वाले दो-चार सालों के अंदर इसके ओपर रेलवे लाइन भी बिच जाएगी बताया कि केंदरी मंत्री राओंद जी सेंग ने नगा निगम की लगबग 17-18 करोड रुपे की विकास पर योजनाओ का शिलन्यास और शुभारम किया है और हमारे जो नगा निगम के कारे चल रहे थे जो बड़े प्रोजेक्ट चले थे इसमें इसमें 17-18 करोड के लगबग हमारे बर्क थे चारे सबी वार्डों के तो आज उनका भी सिला ने आज किया है उन्हीं इंग्रेशन किया है हमारे केंदरी मंत्री राओंद जी जी ने Bureau Report, VNews